हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, मुझे काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हम एक यूट्यूबर हैं, नए क्रिएटर हैं और हमने बड़ी मेहनत से अपने चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम वो पूरा कर लिया है, लेकिन अब हमें डर लग रहा है कि हम मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कैसे करें, कहीं हमारा जो मोनेटाइजेशन है वो रिजेक्ट तो नहीं हो जाएगा, हमारा google adsense जो है वो हमारा रिजेक्ट तो नहीं हो जाएगा, उसमें एरर तो नहीं आ जाएगी, हमारा google adsense अप्रूव कैसे होगा, हम पहली बारी में ही मतलब पहली बार हम मैं अप्लाई करने जाऊंगा तो मेरा पहली बार में ही google adsense अप्रूव कैसे होगा, किन किन बातों का मुझे ध्यान रखना चाहिए या मैं कैसे करूं कि जिससे मेरा पहली अटैम्प्ट के अंदर ही मेरा google adsense जो है वो अप्रूव हो जाए और मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपका इस कन्फ्यूज़न को दूर करने वाला हूं और आपको अच्छे से बताने वाला हूं कि आप भी अपने google adsense को पहले अटेम्प्ट में ही अप्रूव कैसे करवा सकते हैं, आपको किन किन बातों का इसमें ध्यान रखना चाहिए। जब आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं उससे पहले आपको काफ़ी सारी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और क्या-क्या किस तरीके से आपको अप्लाई करना है सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये तो पता ही है कि YouTube चैनल को मोनेटाइज करवाने के लिए जो क्राइटेरिया है वो 1000 सब्सक्राइबर है। अगर आपका लॉन्ग का चैनल है तो आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम पिछले 365 दिन के अंदर, पिछले एक साल के अंदर पूरा होना चाहिए। और वहीं अगर आपका शॉर्ट्स का चैनल है तो उस पर 1000 सब्सक्राइबर और 10 मिलियन जो व्यूज़ हैं वो पिछले 90 डेज़ में, मतलब पिछले 3 महीने के अंदर आपके चैनल के ऊपर कंप्लीट होने चाहिए। उसके बाद ही आप अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जब आपके चैनल पे ये कंप्लीट क्राइटेरिया कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आपको सबसे पहले तो एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो क्राइटेरिया आपने कंप्लीट किया है वो आपका ऑर्गेनिकली कंप्लीट हुआ हो, उसमें किसी भी तरीके की आपने कोई भी क्लिक बैट या किसी भी गलत तरीके से अपने चैनल के ऊपर व्यूज़ ना लाए हों, ठीक है, वो आपको ध्यान रखना है। और आपने सारे YouTube की जो कम्युनिटी गाइडलाइंस हैं उन सब का पालन किया हो, इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है चैनल को मोनेटाइजेशन में भेजने से पहले। और इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपने google adsense की जो पॉलिसीज़ हैं उनको भी फॉलो किया हो, YouTube की पॉलिसीज़ और google adsense दोनों की पॉलिसीज़ को फॉलो किया हो, उसके बाद ये आपके चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और जो भी ये क्राइटेरिया है वो आपने कंप्लीट किया है और अब आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं।
तो जब आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करने जाएंगे तो वहाँ पे सबसे पहले स्टेप में तो आपका रिव्यू और टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने का ऑप्शन होता है। स्टेप टू में आपका adsense account बनाने का ऑप्शन होता है। अब यहाँ पे आपको दो तीन चीज़ें पहले ध्यान में रखनी है। अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें वो क्या हैं, मान लीजिए आपने पहले से कोई यूट्यूब चैनल आपका बना हुआ है, उस पर आपने अपने नाम से adsense account बना रखा है। तो यहाँ पे अब जब स्टेप टू में आप adsense account बनाने जाएंगे और आप सोचेंगे आप दोबारा आपने अपने नाम से ही adsense account बना लिया, अपना एड्रेस डाल दिया, दोबारा से आपने वही adsense क्रिएट कर दिया, तो आपके adsense में एरर आ जाएगी। वहाँ पे आपको लिखा आ जाएगा एरर में कि you already have an AdSense account. तो इस तरीके की एरर आपको देखने को मिलेगी वहाँ पे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आपको ये पता होना चाहिए कि google adsense की पॉलिसी है कि एक आदमी ए, अपनी पूरी लाइफ में एक ही adsense बना सकता है अपने नाम से, ठीक है। या आपके जो भी कोई फैमिली का मेंबर है वो एक बार ही अपना adsense बना सकता है, दोबारा उसी नाम से वो अपना adsense क्रिएट नहीं कर सकता। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आप अपनी फैमिली में से किसी का adsense यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। उसका भी मैं तरीका है वो बताऊंगा। अब यहाँ पे दूसरी चीज़ क्या है कि मान लीजिए आपने कोई यूट्यूब चैनल भी नहीं बना रखा, बस आपको ये पता है कि मैंने पहले कभी adsense बनाया था, ठीक है, आपको ये ध्यान है मैंने अपने नाम से adsense बनाया था। तो अब आप दूसरे स्टेप में जब adsense account बनाने जाएंगे तो आप सोचते हैं कि मैं किसी फैमिली मेम्बर का यहाँ पे अपना adsense account बना देता हूँ। तो आपने अपने भाई के नाम से अगर या बहन के नाम से adsense account बना दिया और उसमें आपने एड्रेस सेम रख दिया, तो फिर से आपको google adsense में एरर देखने को मिलेगी। हो सकता है आपको डुप्लीकेट वाली एरर देखने को मिले। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपने नाम तो चेंज कर दिया लेकिन एड्रेस में आपने थोड़ा बहुत भी चेंज नहीं किया। तो आपको ये ध्यान रखना है, अगर आप अपने किसी दूसरे फैमिली मेम्बर के नाम से adsense account क्रिएट कर रहे हैं, आपके नाम से पहले बना हुआ है और आप किसी दूसरे फैमिली मेम्बर के नाम से adsense account क्रिएट कर रहे हैं, तो उसमें आपको नाम जब आप लिखेंगे वो तो उसका डाल देंगे, एड्रेस में आप थोड़ा बहुत चेंज कर दें। जैसे आपने मकान नंबर डाला, नियर बाय आप थोड़ा बहुत चेंज कर दें, मकान नंबर ना डालें या नियर बाय कुछ करके डाल दें, कुछ मतलब वहाँ पे हल्का फुल्का चेंज कर दें जिससे adsense को ये लगे कि ये एक अलग अकाउंट है, तो उससे वो जल्दी अप्रूव होने में आपको आसानी होगी, ठीक है। या फिर यहाँ पे तीसरी चीज़ क्या है कि मान लीजिए आप बिल्कुल नए क्रिएटर हैं और आप अपने नाम से अकाउंट बना सकते हैं, तो स्टेप टू में जब आप अपना adsense account बनाएं तो अपना नाम, अपना जो भी डिटेल्स हैं उसमें बिल्कुल जेन्युइन फिल करें, ठीक है। उसमें बिल्कुल भी आपको जो बैंक अकाउंट से रिलेटेड आपकी जैसी इंफॉर्मेशन है जो बैंक में है वही जो आपके कागज़ों में है, आईडी में है, वही नाम, वही स्पेलिंग, सब कुछ सही तरीके से, एड्रेस वगैरह सब कुछ सही डालें। उसके बाद ही आपका जो adsense के लिए आप अप्लाई करेंगे वो आपका अप्रूव हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अप्लाई करना है अपने यूट्यूब चैनल को adsense के लिए, ठीक है, जिससे आपका चैनल मोनेटाइज भी होगा। स्टेप टू में जब आपका adsense वेरीफाई हो जाएगा तो स्टेप थ्री में वो रिव्यू करेगी यूट्यूब की टीम और आपके चैनल पे जब सब कुछ ठीक होगा तो आपका चैनल जो है वो मोनेटाइज हो जाएगा। तो मैंने आपको सब कुछ इस वीडियो में बता दिया। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.